Hello friends, my name is Ankit and welcome to my YouTube channel Glass World. हमने एक साइट बनाई थी गुड़गांव सेक्टर 23 में, जो कि एक टेरिस पे थी और टेरिस पे एक कैबिन बनाया गया है जिस जो एल टाइप का कैबिन है, जिसमें कुछ Glass फिक्स है, कुछ एक डोर है, ठीक है। तो हमने उसको कैसे करा, उसको कैसे हमने माउंट किया, उसको किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, ये वीडियो उस बारे में है। और आपकी भी कोई ऐसी जगह है जो आप कुछ इस तरीके से डिज़ाइन करना चाहते हैं या इस तरीके से आप उसको बनाना चाहते हैं कि वो यूज़ में भी आ सके और कुछ अट्रैक्टिव लगे, तो आप भी इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम एक लुक देख लेते हैं जो Glass माउंट होने से पहले का था और जो अब है। तो दोनों लुक को एक बार हम देख लेते हैं, फिर हम उसके आगे चलते हैं।
ये Glass और पत्थर वगैरह लगने का पहले का लुक है जो आप देख रहे हैं कि सिर्फ एक स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर है कि वो कैसा दिख रहा है। और ये जो लुक है Glass पत्थर वगैरह लगने के बाद का लुक है।
क्योंकि इनके जो छत का कलर है वो भी वाइट है, तो उस वजह से हमने यहाँ पर वाइट सिलिकॉन का इस्तेमाल किया है। सिलिकॉन भी दो तरीके की होती है, एक वाइट एक ट्रांसपेरेंट। तो ट्रांसपेरेंट हम Glass के बीच में यूज़ करेंगे और वाइट हम ऊपर यूज़ करेंगे। जैसा कि मैंने बताया था, बीच के एरिया में हम ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन यूज़ करेंगे, क्लियर सिलिकॉन। तो ये हम क्लियर सिलिकॉन बीच में यूज़ कर रहे हैं, जिससे ऐसा होता है कि वाइट थोड़ा और लगता है इन जगहों पे, और क्लियर से एक ट्रांसपेरेंसी की वजह से इतना पता नहीं चलता है। तो हमारी ये साइट बन के अब तैयार हो गई है। आप इसका लुक देख सकते हैं कि हमने इसको किस तरीके से बनाया है और इसका क्या लुक आ रहा है, ये आपके सामने है अब कि इसका लुक कितना बदल गया है पहले से और अब में।
तो हमारी ये साइट थी जो हमने सेक्टर गुड़गांव 23 में बनाई। अगर आपको भी ऐसा कुछ बन करवाना है, आपको आपका एरिया कुछ इस तरीके का है, तो आप इस तरीके से उसे डिज़ाइन कर सकते हैं, इस तरीके से उस एरिया का यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अट्रैक्टिव लुक था, कितना अच्छा लुक था। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, तो चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करें, और ऐसा कुछ भी आपको रिक्वायरमेंट होती है तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट करें। Thank you so much and visit again.